हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series fifth है और इस सीरीज़ में आपको time speed and distance का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये पार्ट सिक्स है और अभी जो है लेवल वन चल रहा है, तो लेवल वन को ही इस वीडियो में कंटिन्यू किया गया, जिसमें आपको लेवल वन के जो सवाल मिलेंगे वो इक्यावन क्वेश्चन नंबर से लेके साठ तक के क्वेश्चन के यहाँ पे आपको सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, और वो मैं कौन सी बुक की करवा रहा हूँ, वो आपको how to prepare for quantitative aptitude book है cat के लिए, और ये बुक जो है अरुण शर्मा के द्वारा ये बुक लिखी गई बुक है, तो उसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो क्वेश्चन काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, और मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से इन सारे सवालों को बताने की कोशिश की है, बहुत ही सिंपल तरीके से कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और एग्जामिनेशन में आप ऐसे सवाल जब भी पूछे जाएं तो आप आसानी से उस चीज़ को हल करके आ पाओ। ठीक है, तो दोस्तों ये जो वीडियो है वो एसएससी के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पे तो लिख ही रखा है ये बुक जो है cat के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। cat हो गया या कोई भी मैनेजमेंट एग्जामिनेशन हो गया ना, cat हो गया, मैट हो गया या फिर जैट हो गया, किसी भी एग्जामिनेशन में आपको ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ssc cgl का हो गया, ठीक है, या फिर हो गया आपका CHSL हो गया, या फिर CPO का एग्जामिनेशन हो गया, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। या फिर आप IBPS bank po clerk देख लो, ठीक है, IBPS bank po clerk में भी आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं इस तरह के, और आपको SBI bank po clerk के लिए भी कोई भी एग्जामिनेशन हो गया जहाँ पे आपका time speed and distance जो है कि सिलेबस में है ना, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ठीक है, और जैसा कि इस वीडियो का आपको पीडीएफ अगर फॉर्मेट चाहिए, इस वीडियो को अगर आप चाहते हो कि पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिल जाए, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो अगर चाहो तो। ठीक है, और मेरा जो व्हाट्सएप का भी जो लिंक है ना, WhatsApp group का, जो टेलीग्राम का भी जो लिंक है, वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्ट क्लिक करके वहाँ से मेरे साथ जुड़ सकते हो। मेरे साथ जुड़ने का एक फ़ायदा ये होगा कि आपको कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको सारे वीडियोस के पीडीएफ जो है ना वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, वहाँ पे भी मैं लिंक डाल देता हूँ, तो आप मेरे साथ वहाँ पे भी जुड़ सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर देना। और अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, इस चैनल को, चैनल पर नए हो, अगर आपको लगता है आपको इससे बेनिफिट है तो सब्सक्राइब करना ही मत भूलना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना। ठीक है, तो चलिए एक एक करके सवाल लेते हैं और उन सवालों को बहुत ही आसान तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। चलिए, हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, पहले सवाल समझ लेते हैं फिर उसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो सवाल ये है कि in a stream B lies in between A and C such that it is equidistant from both A and C. A boat can go from A to B and back in 6 hours 30 minutes, while it goes from A to C in 9 hours. Uh, how long would it take to go from C to A? ठीक है, सवाल समझ को समझा देता हूँ मैं। एक धारा है, नदी की धारा बोल सकते हैं, स्ट्रीम मतलब नदी की धारा होती है। एक धारा है जिसमें बी जो है ना दो पॉइंट के बीच में लाई करता है, ए और सी, ए और सी के बीच में लाई करता है, जहां से बी पॉइंट से आपको ए बी बराबर की दूरी पे है, सी बी के आपको बराबर की दूरी, मतलब बी से ए और बी से सी दोनों क्या है बराबर की दूरी पे है। अब क्या है कि a boat goes from A to B, एक बोट जो है वो ए से बी की तरफ जाता है और लौट आता है, ठीक है, उसको समय कितने लग जाते हैं, छः घंटा थर्टी मिनट्स लग जाते हैं, सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स लगते हैं, साढ़े छः घंटे लगते हैं। लेकिन जब वो ए से सी की तरफ जाता है तो उसको कितने समय लग जाते हैं, नौ घंटे लग जाते हैं। कितने लग जाते हैं, नौ घंटे लग जाते हैं, ठीक है। How long would it take to go from C to A, तो उसको कितना समय लगेगा सी से ए की तरफ जाने में, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, सवाल को कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि सवाल में बोला जा रहा है कि बी जो पॉइंट है वो ए और सी के बीच में है, तो हम एक दो पॉइंट बना लेते हैं यहाँ पे, ये ए हो गया और ये जो हो गया ये आपको हो गया बी, ठीक है, सॉरी ये क्या हो गया आपका सी, ठीक है। बी जो पॉइंट है वो ए और सी के बीच में है, ठीक है। तो बी समहाउ यहाँ पे है, ए से बी और बी से सी दोनों क्या है आपको बराबर है, मतलब ए से बी और बी से सी दोनों क्या है बराबर की दूरी पे, ठीक है, समझ गए यहाँ तक, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि जब ए से बी की तरफ जाता है और बैक भी हो जाता है, ठीक है, समझिए एक बात से, ए से बी की तरफ गया और बी से फिर बैक होके ए की तरफ आ गया, तो उसको टोटल टाइम कितना लगा, सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स, ठीक है, कितना लगा, सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स, ठीक है। लेकिन जब वो ए से सी की तरफ जाता है तो उसको टोटल टाइम कितना लग जाता है, नाइन आवर्स, कितना लगता है, नाइन आवर्स। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है ना कि सी से जब ए की तरफ जाएगा तो उसको टोटल टाइम कितना लगेगा, समझ गए सवाल को, यही चीज़ हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो अगर मैं बोलता हूँ, अगर मैं बोलता हूँ यहाँ से इक्विडिस्टेंट है, तो यहाँ से अगर मैं बोलता हूँ ए से बी की दूरी कितनी है आपको, डी है, ठीक है, ए से बी की दूरी क्या है आपको डी है, और फिर बी से सी की दूरी भी क्या आपको डी ही है, डी होगी ना, क्योंकि दोनों क्या बराबर की दूरी पे है। ठीक है, दोनों तरफ क्या आपको डी डी की ही दूरी पे है। ठीक है, अब देखो अगर मैं बोलूं कि जब ए से वो जाता है, ए से जब वो सी की तरफ जाता है या बी की तरफ जाता है तो उसका क्या हो जाता है, डाउन स्ट्रीम में जाता है। सपोज करके चलते किसमें हो जाता है, डाउन स्ट्रीम में जाता है। इस चीज़ को ध्यान समझिएगा, ए से जब सी की तरफ जाता है या बी की तरफ जाता है तो उसका क्या होता है, डाउन स्ट्रीम होता है। मतलब क्या है कि धारा की दिशा में वो जा रहा है। ठीक है, और जब वो बोट लेके सी से ए की तरफ जा रहा है या बी से ए की तरफ जा रहा है तो वो क्या हो जाता है, उसका अप स्ट्रीम हो जाता है। ठीक है, जब एक तरफ से उसका डाउन स्ट्रीम है तो ऑब्वियस सा बात है कि दूसरी तरफ से क्या हो जाएगा, उसका अप स्ट्रीम होगा, या अगर इधर अप स्ट्रीम लेना चाहते हो तो ले सकते हो, तो इधर डाउन स्ट्रीम हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, समझ गए, यहाँ तक समझ गए होगे, ठीक है ना। चलिए अब इसका आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगर डाउन स्ट्रीम में जा रहा है तो उस टाइम स्पीड क्या लेंगे हम लोग, एक्स प्लस वाई जुड़ता है, और जब अप स्ट्रीम में जा रहा है तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई, यही हो जाता है स्पीड। ठीक है, घटता है। ठीक है, चलिए अभी इक्वेशन बनाते हैं। पहला लेके चलते, ए से बी गया फिर बी से लौट के गया। जब ए से बी की तरफ गया तो पहले क्या जा रहा है, डाउन स्ट्रीम में जा रहा था, तो हम लिख सकते हैं डी बटे में एक्स प्लस वाई, ठीक है, अब प्लस फिर बी से ए लौट गया तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, डी बटे में एक्स माइनस वाई। ठीक है, टोटल कितने लग गए इसको, छः घंटे थर्टी मिनट्स लग गए। ठीक है, सिक्स आवर्स कितना लग गया, थर्टी मिनट्स लग गया। क्लियर है यहाँ तक। ठीक है, अब क्या बोला जा रहा है कि ए से सी की तरफ उसको नौ घंटे लग गए, मतलब क्या है, डी बटे में एक्स प्लस वाई, ठीक है, प्लस डी बटे में एक्स प्लस वाई, और टोटल कितना हो जाएगा, नाइन आवर्स हो गया ना, नाइन आवर्स हो गया। तो इन दोनों का अगर जोड़ देते तो ये हो जाएगा आपका टू डी और बटे में क्या हो जाएगा, x plus y is equal to nine. ठीक है, यहाँ से मैं इस चीज़ को लिख सकता हूँ कि डी बटे में x plus y is equal to nine बटे में टू, और नाइन बटे में टू कितना होता है, फोर आवर्स थर्टी मिनट्स होगा, फोर आवर्स थर्टी मिनट्स। ठीक है, तो हमारा डी बटे में एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा, फोर आवर्स थर्टी मिनट्स। तो चलिए इस वाले इक्वेशन में फिट कर देते हैं इस चीज़ को। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ डी प्लस डी बटे में एक्स प्लस वाई की जगह मैं ये चीज़ लिख सकता हूँ four hours plus thirty minutes, ठीक है, प्लस डी बटे में x minus y is equal to कितना हो जाएगा, सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स हो जाएगा ना। ये थर्टी मिनट्स थर्टी मिनट्स क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पर कितना बच गया, डी बटे में x minus y is equal to हो जाएगा टू आवर्स। ठीक है, तो डी बटे में एक्स माइनस वाई कितना हो जाएगा, टू आवर्स। मतलब सी से ए की तरफ जा रहा तो क्या जा रहा है, अप स्ट्रीम में जा रहा है, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, टू आवर्स हो जाएगा सी टू बी। ठीक है, और ये भी कितना हो जाएगा, टू आवर्स हो जाएगा बी टू ए। तो टोटल कितना हो जाएगा, सी से ए के तरफ कितना हो जाएगा total, two plus two that is four hours. Clear है? तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। समझ गए इस सवाल को, ठीक है। इसी तरीके से सिंपल तरीके से इसको हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। अगला सवाल क्या है, two trains pass each other on parallel lines, each train is hundred metres long. When they are going in the same direction, the faster train one takes sixty seconds to pass the other completely. If they are going in opposite direction, they pass each other completely in ten seconds. Find the speed of the slower train. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है इस सवाल में कि two trains pass each other on a parallel line. दो पैरेलल लाइन है, मतलब रेलवे ट्रैक है, वहां पे दो ट्रेन एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, क्रॉस कर रहे हैं, और दोनों का जो लेंथ है वो हंड्रेड मीटर है। ठीक है, कितना हंड्रेड मीटर, मतलब इस ट्रेन का भी कितना लेंथ हो जाएगा हंड्रेड मीटर, यहाँ से लेके यहाँ तक, और इस ट्रेन का भी कितना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक हंड्रेड मीटर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, दोनों का ट्रेन क्या है, लेंथ क्या है, सेम है। When they are going in the same direction, the faster one takes sixty seconds to complete, uh, to pass the other completely. ठीक है, जब सेम डायरेक्शन में दोनों मूव कर रहे हैं तो फास्टर ट्रेन को स्लोअर ट्रेन को, अ, पास करने में कितना सेकंड लग जाता है, साठ सेकंड लग जाता है। ठीक है, if they are going in opposite direction, अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो उसको दस सेकंड लग जाता है। Find the speed of slower train, तो स्लोअर ट्रेन का हमको यहाँ पे स्पीड बताना है। ठीक है, तो चलिए इक्वेशन निकाल लेते हैं। जब ये दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो मैं यहाँ पे लेंथ ले सकता हूँ, कितना हो जाएगा हंड्रेड प्लस हंड्रेड बटे में speed of faster train S one, ठीक है, माइनस एस टू, क्योंकि सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, इज इक्वल टू कितना लगाता है, साठ सेकंड लगता है। तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे साठ। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा आपका दो सौ बटे में आ जाएगा आपका साठ इज इक्वल टू क्या जाएगा S one minus S two, यही होगा। ठीक है, अब चलिए दूसरा इक्वेशन करते हैं। दोनों क्या आप सेम अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो ये हो जाएगा दो सौ, ठीक है, ट्रेन का टोटल लेंथ, और बटे में क्या लिखेंगे S one plus S two, same direction में मूव कर रहे हैं और कितना समय लग रहा है इनको दस सेकंड। ये दोनों कैंसिल आउट हो गया और यहाँ पर क्या आ गया S one plus S two is equal to आ गया आपका ट्वेंटी, कितना आ गया इज इक्वल टू ट्वेंटी। ये इक्वेशन बन के तैयार हो गया। एक इक्वेशन यहाँ से क्या है जीरो जीरो चला गया, टू थ्री से सिक्स हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा आपका दस, तो ये आ जाएगा S one minus S two is equal to ten बटे में थ्री। ठीक है, अब हमको क्या निकालना है, ये हो गया आपका पहला इक्वेशन ले लो और ये हो जाएगा आपका दूसरा इक्वेशन। हमको क्या निकालना है, स्लो ट्रेन का स्पीड निकालना है। स्लो ट्रेन का स्पीड कितना आपको एस टू है, तो हमें क्या कैलकुलेट यहाँ पे करना है, एस टू करना है। तो एक काम करते हैं कि हम लोग सेकंड में से ना माइनस कर देते हैं फर्स्ट, तो मतलब सेकंड माइनस फर्स्ट। तो सेकंड क्या है हमारा, S one plus S two is equal to twenty, और यहाँ पे लिखेंगे S one minus S two is equal to ten बटे में थ्री। ठीक है, माइनस करना है तो इसको चलिए यहाँ से माइनस कर देंगे, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो जाएगा, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गया। और यहाँ क्या बचेगा, two S two is equal to ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्सटी, दैट इज फिफ्टी बटे में थ्री। ठीक है, तो एस टू हमारा कितने बराबर आ जाएगा, एस टू आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव बटे में थ्री। लेकिन ये किसमें है हमारा, मीटर पर सेकंड में है, तो इसको हमको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, किलोमीटर पर आवर में। तो पच्चीस बटे में थ्री, इसको अठारह बटे में पाँच से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ये हो जाएगा पाँच, पाँच से गया तीन, छः से गया, तो ये कितना आ जाएगा आपका थर्टी किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगा आपका थर्टी किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होगे इस सवाल को। बढ़ा जाए अपना अगला अगला सवाल देखते हैं। <coughs> सॉरी, तो हमारा अगला सवाल क्या है, Vinay runs hundred metres in twenty seconds, Ajay runs the same distance in twenty five seconds, by what distance will Vinay beat Ajay in the hundred metre race. ठीक है, चलिए देख लेते हैं इसमें क्या बोला जा रहा है। विनय जो है ना हंड्रेड मीटर का जो रेस होता है उसको बीस सेकंड में ख़त्म कर, कर लेता है। अजय जो है उसी रेस को, सेम डिस्टेंस को वो पच्चीस सेकंड में ख़त्म करता है। ठीक है, find by what distance will Vinay beat, मतलब कितनी दूरी से विनय जो है अजय को हंड्रेड मीटर के रेस में हरा देता है। ठीक है, तो देखिए ये हमारे पास जो ट्रैक है ये कितने का है, हंड्रेड मीटर का है। कितना का है ये, हंड्रेड मीटर का, समझ लीजिए इस चीज़ को, हंड्रेड मीटर का है। विनय भी यहीं से दौड़ता है, हंड्रेड मीटर का ट्रैक हंड्रेड मीटर के रेस में ही बोला जा रहा है। ठीक है, और विनय दौड़ के भाग के बीस सेकंड में क्या कर दिया, कंप्लीट कर दिया। कितने देर में, बीस सेकंड में क्या कर दिया, ये कंप्लीट कर दिया। और यहीं पर क्या कर रहा है आपका अजय भी दौड़ रहा है। अजय दौड़ता है लेकिन इसी दूरी को कितने देर में कंप्लीट करता है आपको, पच्चीस सेकंड में कंप्लीट करता है। कितने देर में, पच्चीस सेकंड में। ठीक है, अगर मैं बोलूँ कि एस बी विनय की स्पीड कितनी है, तो ये सौ बटे में कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो इसको मैं बोल सकता हूँ फाइव मीटर पर सेकेंड। ठीक है, और उसके बाद अजय, अजय की स्पीड कितनी हो जाएगा, हंड्रेड बटे में पच्चीस, दैट इज ये हो जाएगा आपका फोर मीटर पर सेकेंड। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। ठीक है, तो ऑब्वियसली आप देख पा रहे होगे कि अजय की जो स्पीड है ना वो कितनी आपको फोर मीटर पर सेकंड है, और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ये पाँच सेकंड ज़्यादा लेता है। ठीक है, पाँच सेकंड क्या करता है, मतलब क्या है कि बीस सेकंड में इसने पूरी कर ली विनय ने, और उसके बाद अजय अभी भी पीछे है, तो कितना सेकंड पीछे है, तो हम देखते हैं यहाँ पे कितना 5 सेकंड पीछे है। तो डिस्टेंस कितना उसको रह जाता है तय करने के लिए, तो उसको डिस्टेंस रह जाता है 5 सेकंड इंटू अजय की स्पीड कितनी है, 4 है, तो दैट इज ये आ जाएगा आपका 20 मीटर। 20 मीटर की क्या रह जाता है वहाँ पे, पीछे रह जाता है। मतलब विनय जो है वो अजय को कितने से बीट कर दे रहा है, 20 मीटर से क्या कर दे रहा है यहाँ पे, बीट कर दे रहा है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारा बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से, करेक्ट हो जाएगा। समझ गए होगे इस सवाल को। बढ़ा जाए, अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्या है, ये भी रेस का ही सवाल है, जैसा हमने पीछे वाला सवाल किया था उसी तरह का है। तो बोल क्या रहा जा, बोला क्या जा रहा है यहाँ पे, in a hundred metre race Shyam runs at 1.66 meter per second. If Shyam gives Sujit a start of 4 meter and still beats him by 12 seconds, what is Sujit's speed? ठीक है, समझिएगा इस सवाल को। एक 100 मीटर का रेस है जिसमें श्याम श्याम जो है ना उसकी स्पीड कितनी है, 1.66 मीटर पर सेकंड। अब क्या बोल रहा है कि if Shyam gives Sujit a start of 4 metre and still beats him by 12 seconds, what is Sujit के स्पीड। मतलब क्या कि अगर श्याम सुजीत को स्टार्ट देता है कितने का, 4 मीटर का देता है। श्याम जो है सुजीत को कितने का देता है, 4 मीटर का स्टार्ट देता है, स्टिल लेकिन फिर भी वो सुजीत श्याम को 12 सेकंड से क्या कर देता है, हरा देता है। तो सुजीत का यहाँ पे हमको क्या बताना है, स्पीड बताना। समझ गए। चलिए देखते हैं इस सवाल को। ये आपका क्या 100 मीटर का ट्रैक है, ठीक है, ये कितने का है हमारा, 100 मीटर का है। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब यहाँ श्याम का स्पीड जो है एस एस वो कितना 1.66 मीटर पर सेकंड है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 1 प्लस 0.66 लिख सकते हैं ना, और 0.66 को इसको हम लोग लिख सकते हैं 1 प्लस टू बाई थ्री लिख सकते हैं ना। तो ये आ जाएगा आपका five by three metre per second, ठीक है। श्याम की स्पीड कितनी होगी, five by three metre per second. Clear है यहाँ तक, समझ गए, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या बोलता है कि आइए हम लोग एक बार इधर से समझ लेते हैं कि श्याम अभी यहीं पे है, ठीक है, और उसने सुजीत को, सुजीत ही है ना दूसरा, सुजीत को, सुजीत को 4 मीटर का स्टार्ट दे दिया। कितने का दे दिया, 4 मीटर का, ठीक है। तो सुजीत को अभी कितना भागना है, सुजीत को भी भागना है 96 मीटर। कितना भागना है, 96 मीटर भागना है। और श्याम को कितना भागना है, श्याम को भागना है पूरे 100 मीटर। अगर श्याम उसी दूरी को टी टाइम में कंप्लीट कर देता है, कितनी देर में कंप्लीट करता है, टी टाइम में कंप्लीट कर देता है। सुजीत को कितना समय लगता है, सुजीत को समय लग जाता है टी प्लस ट्वेल्व, यही लगता है ना यहाँ पे टी प्लस ट्वेल्व सेकंड लग जाता है उसको, ठीक है। बारह सेकंड से बीट कर रहा है ना, तो कितना लग जाएगा, टी प्लस ट्वेल्व सेकंड लग जाता है, ठीक है। चलिए श्याम वाला लिख लेते हैं। श्याम का कितना हो जाएगा, हंड्रेड मीटर का रेस है बटे में टी, और इसकी स्पीड कितनी है, फाइव बटे में थ्री, ठीक है, आ गया यहाँ पे। तो इससे अगर हम इसको कैंसिल आउट कर देते तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा टी इज इक्वल टू हो जाएगा आपका साठ सेकंड, ठीक है। कितना हो गया, टी इज इक्वल टू साठ सेकंड। अब सुजीत वाले में देख लेते हैं, सुजीत को कितना मिल रहा है, नाइन्टी सिक्स मीटर, क्योंकि फोर मीटर का उसको क्या मिला है, स्टार्ट मिला है, और टाइम कितना ले रहा है, टी प्लस बारह, और उसकी स्पीड कितनी है, स्पीड तो हमें निकालनी है, ठीक है। सुजीत की क्या निकालनी, स्पीड निकालनी है, तो ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स बटे में टी कितना है, टी हमारा आया है साठ, और साठ और बारह कितने होते हैं, बहत्तर, that is speed of Sujit, ठीक है। तो ये हो जाएगा, अ, बारह छक बहत्तर और बारह आठ है छियानवे, और ये टू थ्री से चला जाएगा और ये जाएगा फोर से चला जाएगा। तो सुजीत का स्पीड कितना हो जाएगा, फोर बटे में थ्री, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, one point three three metre per second, ठीक है। तो हमारा कितना आ जाएगा, सुजीत का स्पीड कितना हो गया, one point three three metre per second. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या, at a game of billiards A give, A can give B fifteen points in sixty and A can give C twenty in sixty, how many points can B give C in the game of ninety. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक गेम ऑफ बिलियर्ड्स है, बिलियर्ड्स का कोई गेम है, उसमें ए ने बी को पंद्रह पॉइंट दिए साठ में, ठीक है, ठीक है, कितना दे दिए, पंद्रह पॉइंट दे दिए, ठीक है। और सी को कितना दिया ए ने, ट्वेंटी पॉइंट दे दिए साठ में। अब पूछा क्या जा रहा है, how many points can B give C in the game of ninety, मतलब साठ के गेम में ए ने बी को पंद्रह पॉइंट दिए और सी को कितना दिया, ट्वेंटी पॉइंट्स दिया ए ने, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि नब्बे के गेम में सी को बी कितना देगा, ठीक है, नब्बे पॉइंट के गेम में सी को बी कितना देगा, ये चीज आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। समझ गए होगे इस सवाल को। तो चलिए अब इसको हम लोग रेस के हिसाब से कर देते हैं, ठीक है। इसको हम लोग कैसे कर देते हैं, रेस के हिसाब से, तब आपको ये सवाल आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। मगर मान लो सिक्सटी मीटर का रेस है, कितना है, सिक्सटी मीटर का रेस है, ठीक है। यहाँ पे एक मैंने लाइन खींच दिया और ये कितना हो गया आपको, सिक्सटी मीटर का हो गया, ठीक है। ये कितना हो गया यहाँ पे, सिक्सटी मीटर का हो गया, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है कि ए गिव बी, ए जो है बी को कितना देता, पंद्रह पॉइंट देता, मतलब पंद्रह मीटर का स्टार्टअप दे दिया बी को। तो अब इसको कितना भागना पड़ेगा, पैंतालीस मीटर, ठीक है। और ए ने सी को कितना दे दिया, ट्वेंटी मीटर, मतलब इससे थोड़ा सा ज़्यादा, तो ये समहाउ यहाँ पे आ जाएगा सी, ठीक है, इसको कितना दे दिया, 20 मीटर का दे दिया। तो अब सी को कितना भागना पड़ जाएगा, सी को भागना पड़ जाएगा भाई साहब कितना, हम्म, 40 मीटर। ठीक है, कितना भागना पड़ जाएगा, 40। ठीक है, अब बोल क्या रहा है कि 90 में बी ने सी को कितना दिया, तो अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ 60 में, तो बी ने सी को कितना दे दिया, बी और सी का रेशियो कितना जाएगा, बी कितना भाग रहा है, 45 भाग रहा है, और सी कितना भाग रहा है आपको, 40 भाग रहा है। क्लियर है, बी का 45 और सी का कितना है, 40 है। अगर दोनों को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाएगा ये, आ, ये चला जाएगा पाँच नौ पैंतालीस और ये जाएगा पाँच आठ बहत्तर। बी और सी कितना हो जाएगा, नाइन बटे में एट, यही होगा। ठीक है, लेकिन हमसे क्या पूछा जा रहा है, 90 में कितना दिया जाए, तो 90 में देखो, 90 में अगर हमको चाहिए तो कितने से मल्टीप्लाई करेंगे इसको, 10 से, और इसको भी कितना करना पड़ेगा हमको, 10 से, तो ये हो जाएगा 90 और ये कितना हो जाएगा 80। तो 90 में कितना का स्टार्टअप दे दिया सी को, 10 का, कितना का दे दिया, 10 का। तो बी ने सी को स्टार्टअप कितने का दे दिया, 10 का दे दिया। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। समझ गए ना, इस सवाल को ऐसे ही हल कीजिएगा रेस की तरह से, तो ये आसानी से आपसे हल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर, अगला सवाल कि in a 500 metre race the ratio of speed of two runners Vinay and Shyam is three is to four. If Vinay has a start of 140 metre then Vinay wins by. ठीक है, देखिए सबसे पहले इस सवाल को समझ लीजिए। क्या बोला जा रहा है कि एक 500 मीटर का रेस, रेस है, 500 मीटर का रेस है जिसमें दो रनर है, एक तो विनय और एक श्याम है। तो विनय और श्याम का जो रेशियो है स्पीड का वो कितना है, थ्री इज टू फोर है। मतलब स्पीड ऑफ विनय बटे में स्पीड ऑफ श्याम कितना हो जाएगा, थ्री इज टू फोर। ठीक है, अब क्या बोला जा रहा है कि Vinay has a start of 140 metre. अगर विनय को 140 मीटर का स्टार्ट मिले, ठीक है, विनय को अगर 140 मीटर, मीटर का स्टार्ट मिलता है तो विनय कितने मीटर से क्या हो जाता है, जीत जाता है। ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना है, समझ गए। चलिए मैं इसको और फिगर करके समझा देता हूँ तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा आप लोगों को। ठीक है, ये हो गया हमारा रेस कोर्स, ठीक है, ये ट्रैक हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर आपको कितना का है, 500 मीटर का है। ठीक है, कितने का है, 500 मीटर का है, 500 मीटर का है। ठीक है, अब विनय और श्याम भागने लग रहे हैं यहाँ से, तो, अ, विनय और श्याम का स्पीड का रेशियो कितना, थ्री टू फोर है। तो श्याम तो यहीं से भागेगा आपको पाँच सौ, 500, ठीक है, और विनय को कितना 140 मीटर का स्टार्ट मिल रहा है, कितना का, 140 मीटर का। तो 140 का हेड स्टार्ट लेके, 140 मीटर का हेड स्टार्ट लेके विनय यहाँ पे खड़ा है। ठीक है, विनय यहाँ पे खड़ा है। अब विनय यहाँ से क्या करेगा, भागना शुरू करेगा। तो एक्चुअली विनय को भागना कितना है, एक्चुअली में अगर देखा जाए तो विनय को भागना है 360 मीटर। कितना भागना है, 360 मीटर। और श्याम को कितना भागना है, 500 मीटर भागना है। ठीक है, और यहाँ पर दो चीजें दे रखी गई है, एक तो हमारा विनय का स्पीड है, विनय का स्पीड कितना है, 3 है, तीन मीटर पर सेकंड मैं बोल सकता हूँ। विनय की स्पीड कितनी है? तीन मीटर पर सेकंड है। वहीं पे श्याम की स्पीड कितनी है? फोर मीटर पर सेकंड। समझिएगा इस चीज को, जहां विनय, जहां विनय तीन मीटर पर सेकंड, तीन मीटर भागता है, वहीं पे श्याम कितना भागता है? चार ही मीटर भागता है। लेकिन विनय को कितना भागना है? तीन सौ साठ मीटर भागना है। तो जब विनय तीन सौ साठ मीटर भागेगा तो मतलब उसको कितना भागना है? तीन सौ साठ मीटर जब कंप्लीट करेगा तो कितने भागना पड़ेगा उसको? एक सौ बीस यहाँ पे गुना करना पड़ेगा हमको, तभी ना आएगा। थ्री इंटू वन ट्वेंटी कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ मीटर। तो उतने देर में श्याम कितना कर पाएगा? उतने देर में श्याम कर पाएगा four into one twenty, that is four eighty. तो फोर एट्टी मीटर ही वो क्या कर पाएगा? श्याम कवर कर पाएगा। तो कितने मीटर से रह जाएगा? है टोटल कितने का रेस? पाँच सौ मीटर का है, तो कितने श्याम रह जाएगा? फाइव हंड्रेड माइनस कितना हो जाएगा यहाँ से? Four eighty, that is twenty metre. तो ट्वेंटी मीटर पीछे वो रह जाएगा। विनय कितने से जीत जाएगा? ट्वेंटी मीटर से जीत जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा? बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते अपना अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अगला सवाल क्या है? How many seconds will a कारवां one twenty metre long running at the rate of ten metre per second take to pass a standing boy. ठीक है, बहुत सिंपल सा सवाल है। ठीक है, इसको इसमें पेन भी टच नहीं करना पड़ेगा, बस कंसेप्ट को समझ लीजिए। क्या बोला जा रहा है कि कितने देरी में, कितने सेकंड्स में एक कारवां जो कि वन ट्वेंटी मीटर लॉन्ग है, जो कि दस मीटर पर सेकंड की स्पीड से क्या कर रहा है, चल रहा है, तो take a pass to a standing boy. तो एक स्टैंडिंग बॉय को कितने देर में पास करेगा? तो देखो एक यहाँ पर बच्चा खड़ा है जिसका कोई लेंथ नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसको हम लोग एक अगर कारवा से अगर हम लोग इसको कंपेयर करें जिसकी लंबाई कितनी है, एक सौ बीस मीटर है, कितनी है, एक सौ बीस मीटर है। अगर हम इससे इसको कंपेयर करते हैं एक सौ बीस मीटर से, तो इसका जो लेंथ होगा, इस बच्चे का जो लेंथ होगा वो क्या होगा आपको यहाँ पे नेग्लिजिबल होगा, जिसको हम लोग ले नहीं सकते हैं एज कंपेयर टू इस कारवा के लेंथ से। तो हम इसको क्या मानेंगे, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे। क्या मानेंगे, सिर्फ पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे। तो मतलब ये जो है ये कारवा कितनी दूरी तय कर रहा होगा, सिर्फ एक सौ बीस मीटर की दूरी तय कर रहा होगा। तो हमको यहाँ पे निकालना क्या है, टाइम निकालना है। तो टो-, टोटल टाइम ये डिस-, ये लेंथ कितना हो गया वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा इसका, स्पीड हो जाएगा ट्रेन का, दैट इज टेन, डिवाइड किया तो यहाँ से आ गया आपको बारह सेकंड। बारह सेकंड में इस बच्चे को ये कारवां क्रॉस कर जाएगा। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, two trains are travelling in the same direction at fifty kilometre per hour and thirty kilometre per hour. The faster train crosses a man in the slower train In 18 second, find the length of the faster train. ठीक है, देखिए यहाँ पर दो ट्रेनें हैं, एक तो ये आपको ट्रेन है और एक ये ट्रेन है जो कि सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है। ठीक है, कौन सा सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है। इसका स्पीड कितना 50 किलोमीटर पर आवर है, इसको हमने फास्टर ट्रेन माना है, और इसकी स्पीड कितनी है 30 किलोमीटर पर आवर, इसको हमने स्लोअर ट्रेन माना है। तो बोल क्या जा रहा है, बोला क्या जा रहा है, the faster train crosses a man in the slower train. देखिए यहाँ पर एक आदमी खड़ा है, ठीक है, यहाँ पर क्या आपको मैन खड़ा है, तो जो फास्टर ट्रेन जो है ना इस मैन को कितने देर में क्रॉस करता है, स्लोअर ट्रेन में जो है उसको 18 सेकंड में क्रॉस करता है। तो हमको इसका लेंथ बताना है, इस फास्टर ट्रेन का लेंथ क्या होगा, ये चीज़ यहाँ पे हमको कैलकुलेट करके बताना। तो ये आदमी फिर से क्या हो गया, यहाँ पे पॉइंट ऑब्जेक्ट हो गया, हमने बताया था आपको पहले, ठीक है, इससे पीछे वाले सवाल में ये क्या हो गया, यहाँ पे फिर से पॉइंट ऑब्जेक्ट हो गया। तो टोटल लेंथ कितना ट्रैवल हुआ, एल, तो यहाँ पे हमने लिख लिया एल, ठीक है, सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा आपको 50 माइनस थर्टी, दोनों की स्पीड कितने देर में कवर हो जाता है ये 18 सेकंड में, कितने देर में 18 सेकंड में वो क्या करते हैं एक दूसरे को क्रॉस कर लेते हैं। एल बटे में कितना लिखेंगे 20, इधर हो जाएगा 18। तो एक बात का यहाँ पे ध्यान देना कि इसको हमें ये किसमें आपको किलोमीटर पर आवर में और ये किसमें आपको सेकंड में, तो इसको हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये हो जाएगा 18 बटे में 5 हो जाएगा ना, ठीक है, इसको सॉरी ये सेकंड है ना, हाँ, तो ये हमारा क्या है आपको ये किलोमीटर पर आवर में, तो इसको हमने मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 5 बटे में 18 से, ठीक है, और ये 18 ऊपर जाएगा तो 18 18 क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से लेंथ कितना हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा आपका यहाँ से 100 मीटर। लेकिन जब हमने देखा तो ऊपर चारों जो ऑप्शन है ना हमारा किसमें है, किलोमीटर में, तो जब किलोमीटर में है तो किलोमीटर को हमको चेंज करना पड़ेगा, मीटर को किलोमीटर में चेंज करना पड़ेगा, तो इसको कितने से डिवाइड मार देंगे हम लोग, 1000 से, तो 1000 से डिवाइड किया तो कितना हो गया one point zero point one kilometre. तो इस ट्रेन का लेंथ कितना हो गया 0.1 किलोमीटर। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चला जाए अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, two trains for Howrah leave Muzaffarpur at 8:30 and 9 AM respectively and travel at a 60 kilometre per hour and 70 kilometre per hour. How many kilometres from Muzaffarpur will the two trains meet. ठीक है, देखिए इस सवाल में क्या है कि दो ट्रेन है जो कि हावड़ा के लिए लीव करते हैं किसी स्टेशन को, जो कि मुजफ्फरपुर स्टेशन है, मुजफ्फरपुर स्टेशन को लीव करते हैं हावड़ा जाने के लिए। ठीक है, एक साढ़े आठ बजे खुलती है और दूसरी कब खुलती है, नाइन नौ बजे खुलती है, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। तो जो साढ़े आठ बजे खुलती है उसकी स्पीड कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर, और जो नौ बजे खुलती है उसकी स्पीड कितनी है, नाइन किलोमीटर पर आवर। तो how many kilometres from Muzaffarpur will the two trains meet. तो मुजफ्फरपुर से कितनी दूरी में ये दोनों ट्रेन एक दूसरे से मीट करेंगी, ये चीज़ हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो सपोज करो ये जो पॉइंट है ये क्या आपका स्टेशन है, आपको मुजफ्फरपुर है, और यहाँ पर जो है ना ये कौन सा आपका कोलकाता है, ठीक है, कौन सा आपका यहाँ पे सॉरी हावड़ा है, ठीक है, ये हावड़ा है, ठीक है। तो <clears throat> साढ़े आठ बजे ये वाली ट्रेन चली है, साढ़े आठ बजे ये वाली ट्रेन चली और इसकी स्पीड कितनी है, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, क्योंकि ये आगे है, पहले चली है तो, ठीक है। अब उसके बाद ये ट्रेन खुली आधे घंटे बाद कितने बजे, नौ बजे ये ट्रेन खुली, और नौ बजे खुली कौन से स्पीड से, सेवेंटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। How many kilometres from Muzaffarpur, Muzaffarpur से कितनी दूरी के बाद ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, ये चीज़ हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो देखो ये साठ किलोमीटर की स्पीड से चल रही है, किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, तो आधे घंटे में चली कितनी चली होगी, तो आधे घंटे में ये चल रही होगी थर्टी किलोमीटर। कितना चल रही होगी, आगे हो गई होगी ये थर्टी किलोमीटर, ठीक है। तो एक दूसरे से कितनी देर में मिलेंगे ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना है। तो T meet, T meet is equal to हो जाएगा total distance between them, that is thirty kilometre, और यहाँ पर दोनों का स्पीड ले लो सेवेंटी माइनस सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि सेम डायरेक्शन में तो माइनस होगा यहाँ पे, तो थर्टी और बटे में क्या लिख लोगे यहाँ पे टेन, दैट इज थ्री आवर्स। तो तीन घंटे के बाद ये एक दूसरे से क्या करेंगे यहाँ पे मीट करेंगे, ठीक है। तो तीन घंटे के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे, लेकिन हमसे यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, डिस्टेंस पूछा जा रहा है। तो डिस्टेंस पूछा जा रहा है तो हमें जो मुजफ्फरपुर से जो खुल रही है नौ बजे उससे मल्टीप्लाई कर दो तो हमें क्या निकल जाएगा, डिस्टेंस निकल जाएगा। तो distance from Muzaffarpur is equal to seventy into three, that is two hundred ten kilometre. कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड टेन किलोमीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ गए इस सवाल को, चला जाए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है और ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है। तो चलिए देख लेते हैं सवाल क्या है। Without stoppage a train travels at an average speed of 75 kilometre per hour and with stoppages it covers the same distance at an average speed of 60 kilometre per hour. How minutes पर, how many minutes per hour does the train stop. ठीक है, देखो बिना स्टॉपेज के एक ट्रेन जो है ना, जिसकी जब बिना स्टॉपेज के वो चलता है तो उसका एवरेज स्पीड कितना है, 75 किलोमीटर पर आवर है। लेकिन जब वो कुछ स्टॉपेज लेता है रास्ते में, सेम डिस्टेंस, डिस्टेंस वही है, जब वो कुछ स्टॉपेज लेता है तो उसकी एवरेज स्पीड कितनी हो जाती है, 60 किलोमीटर पर आवर हो जाती है। तो हमसे पूछा है क्या जा रहा है कि एक घंटे में कितना मिनट वो रुकता है, ये चीज़ हमें यहाँ पे बताइए। ठीक है, तो देखो उस ट्रेन का जो दो तरह का स्पीड है, एक तो आपका एवरेज स्पीड कितना है, 75 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और दूसरा जो स्पीड है एस टू वो कितना 60 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, ठीक है ना। अब एक काम कीजिए, इनका क्या ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए, और जो एलसीएम लेंगे वो क्या हो जाएगा आपका डिस्टेंस के बराबर मान लेना है, होता नहीं है उसको क्या करना है हमने मानना है। तो इसका जब हम, अ, एलसीएम लेते हैं 75 और 60 का, तो हमारे पास जो आता है वो कितना आ जाता है 300 किलोमीटर, ठीक है, 300 यूनिट आ जाता है, ठीक है। अब जो 300 यूनिट आया ये डिस्टेंस है, अब स्पीड से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा टाइम आ जाएगा। जब हम 75 से 300 को डिवाइड करते हैं तो कितना आता है यहाँ पे 4, और इसको डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाता है 5। तो आप देख पा रहे होगे एस वन जो है ये विदाउट स्टॉपेज है, तो उसको कितना समय लगा, 4 घंटे लगा। और एस टू जो है वो हमारा क्या है विथ स्टॉपेज है, उसको कितना लग गया 5 घंटा लग गया। मतलब 1 घंटे का डिफरेंस है, मतलब 5 घंटे में वो कितना देर रुक जाता है, 1 घंटा रुकता है टोटल, ठीक है। तो 1 घंटे में 1 आवर में वन बटे में फाइव आवर, और इसको हमको क्या निकालना है, मिनट में निकालना है, तो मिनट में क्या करेंगे one by one by five into sixty, ये आ जाएगा आपका कितना 12 मिनट्स, कितना हो जाएगा 12 मिनट्स। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स I hope इस वीडियो में जितने भी मैंने सवाल कराए आपको आसानी से समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस वीडियो का आपको पीडीएफ फॉर्मेट जो है ना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। अदरवाइज मेरे व्हाट्सएप के ग्रुप में मिल जाएगा, टेलीग्राम के भी ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। आप वहां से भी, अ, डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको पसंद आता है तो यार लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हो, इस चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है फ्रेंड्स। तो एट लास्ट दोस्तों thank you so much for watching my video and best of luck for your future.